नमस्कार दोस्तों, HLA-B27 दोस्तों एक रोग होता है और इसके पेशेंट इतने परेशान रहते हैं जैसे कि एड्स का पेशेंट भी नहीं रहता। कहने का एक मुहावरा है ये, लेकिन मैं आप सभी से एक बात बताऊंगा इस वीडियो में, इसलिए अंत तक देखिएगा कि कैसे एक HLA-B27 patient कैसे परेशान रहता है और उसका इलाज कैसे कहाँ क्यों कराना चाहिए और परफेक्ट इलाज कहाँ है और इसका इलाज है भी नहीं। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इस चैनल पर आपको HLA Ankylosing spondylitis से संबंधित वीडियोस मिलती रहेंगी और बाकी भी हर प्रकार की स्वास्थ्य संबंधित जानकारियां मिलती रहेंगी। दोस्तों सबसे पहले आज मैं बताने जा रहा हूं आपको कि क्या HLA-B27 का इलाज है। बिल्कुल है। सबसे पहली बात यही है अपनी, बिल्कुल है, जो कि आयुर्वेद में है और आयुर्वेद के अंदर भी हर किसी के पास नहीं है, क्योंकि फॉर्मूला आयुर्वेद मांगता है फॉर्मूला, और जिसके पास फॉर्मूला है वो ही इसका इलाज कर सकता है। अब एलोपैथ में क्यों नहीं है, ये भी बात आप लोगों की होगी कि एलोपैथ में क्यों नहीं है, क्योंकि एलोपैथ में किसी चीज़ का इलाज है भी नहीं। आप खुद बताइए कि एलोपैथ में किसी चीज़ का इलाज है ना। गठ आपको खुद 10-10, 15-15 साल HLA-B27 के पेशेंट को अंग्रेजी दवाएं खिलाई जाती हैं इस ये बात करके कि ये गठिया बाई का रोगी है। उनको यही नहीं पता कि गठिया बाई है क्या है। सालों तक एलोपैथ खिलाएंगे, उनकी हड्डियां, लीवर, किडनी सब कुछ खराब करके लास्ट में उनको कहेंगे कि चलो अब सर कुछ नहीं हो सकता, ऑपरेशन कर देते हैं आपका। यही था क्या? उनकी हड्डियां चेंज करने के लिए ही अब उनको सालों तक दवाइयां खिलाई जाती हैं क्या? दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इससे अच्छा कुछ नहीं है, आयुर्वेद बेटर है, लेकिन आयुर्वेद में भी हर जगह इलाज होना जरूरी है। हम 40 सालों से, 35 से 40 साल हो गए हमारी फैमिली को आयुर्वेद में इलाज करते हुए, आयुर्वेद में HLA-B27 का इलाज करते हुए सालों हो गए। और हर पेशेंट जो कि बेड पे लेटा हुआ है, जो कि बेड पर बैठा हुआ है, जो कि बेड पर ही पेशाब टॉयलेट करता है, वो पेशेंट बिल्कुल ही चलने लग जाता है, ठीक हो जाता है। उसको कोई भी प्रकार की दवाएं लेने की जरूरत नहीं पड़ती एलोपैथिक, जिंदगी भर वो ठीक हो जाता है। हम 9 से 10 महीने दवाई चलाते हैं, उसके बाद वो ना हमारी दवाई लेने की जरूरत है, ना अंग्रेजी दवाई लेने की जरूरत है, ना कोई भी प्रकार की दवाई लेने की जरूरत है। तो मैं अगर आप भी एक HLA patient रोगी हैं तो प्लीज़ एक बार कॉल करिए और आपके हर प्रकार के सवालों का जवाब मैं दूंगा। नंबर आपके सामने है, कॉल कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।